केजरिवाल की दिल्ली में बीजेपी नेता का बड़ा काम देखती रह गई पूरी आमादमी पार्टी दिल्ली की सत्ता में भले ही आमादमी पार्टी का राज हो लेकिन जमीनी स्तर पर अभी भी बीजेपी ही काम करती हुई दिखती है और ऐसा हम नहीं बलकी खुद दिल्ली वासी कहते हैं सर्दी हो या गर्मी, बीजेपी के कई नेताओं को आपने सड़क पर घूमते हुए और गरीब जरुतमंदों की मदद करते हुए देखा होगा आज एक बार फिर दिल्ली प्रदेश भाजपा उपाध्यक्ष विश्नु मितल ऐसा ही कुछ काम करते हुए नजर आए जिसने ना सिर्फ दिल्ली बलकी सभी देशवासियों के सीने को गर्व से चोड़ा कर दिया पिये मोदी और जेपी नडड़ा से प्रेणा लेकर समात सेवा में जुटे विश्नु मितल ने विशाल स्वास्ते शिविर का आयोजिन किया जी हां मयूर विहार जिले के कोंडली वार्ड में रविवार को आउ साथ चले संस्था की तरफ से विशाल मुफ्त स्वास्ते जांच शिविर का आयोजिन किया गया प्रधान मंद्री नरिंदर मोदी की प्रेणा से भारती जंतापार्टी दिली प्रदेश अध्यक्ष दिरेंदर सचदेवा के नित्रतव में संस्था द्वारा आयोजित स्वास्ते शिविर में बड़ी संख्या में लोगों ने हिस्सा लिया और अपने स्वास्ते की जांच का पता चलने पर रोग से बचाप के जरूरी कदम उठाए जा सकते हैं। उन्होंने स्वास्ते जांच शिविर को प्रेवेंटिव हेल्थ केर के लिए जरूरी बताया। कारेक्रम के दौरान 330 लोगों को चश्मा वित्रित किया गया, साथी 12 लोगों को कान की मशीन भी दी आपको बता दे कारेक्रम सेयोजक निगम पार्षद मुनेश डेडा और विरेंदर डेडा जी द्वारा आयुजित किया गया था। भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष विश्नुमित्तल के अलावा जिलाध्यक्ष विरेंदर धामा, पूर्व जिलाध्यक्ष रामचरन जोहान और अन्य कारेक्रता इस कारेक्रम में उपस्तित रहे। पूर्व जोहान जी वे कारेकरता भाई बहन उपस्तित रहे। कारेक्रम सेयोजक निगम पार्शत बहन मुनेश डेडा वे विरेंदर डेडा जी को विशेशा भाद। पिये मोदी और जेपी नडड़ा से प्रेड़ना लेकर केज रिवाल की दिल्ली में विश्नु मित्तल ने जिस तरह से इनेक काम किया। उस पर अब आपका क्या कुछ कहना है कमेंट करके जबूर बताएं। झाल